हाय गाइज, कैसे हैं आप लोग? मैं आशा करता हूं आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं उत्तम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल Tech Viva. अगर आप भी अपने video को mobile से edit करते हैं तो उसको professional tarike se kaise edit karen उसके बारे में आज आपको पूरा ट्यूटोरियल देने वाले हैं। और बने रहिए हमारे यूट्यूब चैनल पर। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं तो कृपया सब्सक्राइब करें और बगल वाले बेल आइकन को भी दबाएं, जिससे आपको नॉलेजेबल video यहाँ पर देखने को मिलती रहे रेगुलर। तो चलते हैं अपने Kinemaster की तरफ।
Kinemaster से video edit करने के लिए सबसे पहले आपको अपने mobile में Kinemaster application को ओपन कर लेना है। ये मैंने ओपन किया। ओपन करने के बाद में आपके सामने कुछ ऐसा यूज़र इंटरफेस आपको दिखाई देगा। इसमें से आपको सिंपली करना क्या है, क्रिएट न्यू वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर मैंने क्रिएट न्यू पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद में आपके सामने यहाँ पर न्यू प्रोजेक्ट के लिए रेशियो सेलेक्ट करने के लिए बोलेगा। तो आप यहाँ से अपने हिसाब से जो video बनाना चाहते हैं, अगर आप यूट्यूब के लिए video बनाना चाहते हैं तो आप सिक्सटीन बाई नाइन का रेशियो सेलेक्ट कीजिए। और अगर आप अपना mobile के लिए video बनाना चाहते हैं तो नाइन बाई सिक्सटीन का video को सिलेक्ट कीजिए रेशियो को। और अगर आप फेसबुक या इंस्टाग्राम के लिए video को बनाना चाहते हैं तो वन बाई वन या फोर बाई थ्री को आप सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके नीचे आपको दिख रहा है फ़ोटो डिस्प्ले मोड। यहाँ पर आपको फ़ोटो डिस्प्ले मोड के लिए आप जिस मोड में आपका फ़ोटो रखना चाहते हैं, अगर आप फ़ोटो से video बना रहे हैं तो इसके लिए आपको फिट रख सकते हैं और फिल रख सकते हैं और रैंडम रख सकते हैं। इसके नीचे आपको ऑप्शन दिख रहा है फ़ोटो ड्यूरेशन। आप जो फ़ोटो इसमें सेलेक्ट करेंगे तो उस फ़ोटो का ड्यूरेशन आप कितने टाइम तक रखना चाहते हैं वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर अभी 4.5 का रेशियो सिलेक्ट ऑलरेडी है इसमें। तो आपको सिंपली करना क्या है, यहाँ से आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। ये मैंने नेक्स्ट किया। नेक्स्ट करते ही आपका जो मीडिया ब्राउज़र है ओपन हो जाएगा, जहाँ आपका video या फ़ोटोज़ रखा हुआ है वो आप डायरेक्ट यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको video सेलेक्ट करने के लिए बोल रहा है, या फिर आप अपना जिस भी फ़ोटो से बनाना चाहते हैं तो उसको आप सिलेक्ट कर लीजिए। तो मैं यहाँ से video को एक को सिलेक्ट कर लेता हूँ। ये video सेलेक्ट हो रहा है अभी, ये video सेलेक्ट हो जाएगा अभी। ये देखिए video ओपन हो गए यहाँ पर, और इनमें से आप कोई भी video को सिलेक्ट कर लीजिए। तो ये मैंने video को सिलेक्ट किया और इसके बाद आपको दिख रहा है कट वाला ऑप्शन, तो आपको ऊपर साइड में जो कट है उसको आप कट कर दीजिए यहाँ से। इसके बाद में आपका जो video है वो आपको यहाँ पर इंपोर्ट हो जाएगा। तो आपको करना क्या है, सिंपली आप इसको देख सकते हैं, प्ले करके दिखा देता हूँ। ये देखिए यहाँ पर ये प्ले हो गया है video. अगर आप चाहते हैं कि आप इसको इस video में जो भी अननेसेसरी पार्ट है उसको आप अगर कट करना चाहते हैं तो आप कैसे कट करेंगे, उसके लिए आपको इस video को आपको सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद में आपको कई सारे ऑप्शन यहाँ पर खुल के आ जाएंगे दोस्तों। तो आपको सबसे पहले जो ऑप्शन दिख रहा है यहाँ पर सीज़र वाला, तो आपको सीज़र पे जैसे हम क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर दिखाई देगा कि यहाँ पर चार ऑप्शन दिखे हुए हैं। Trim to left of play head, trim to right of play head, split at play head और स्प्लिट एंड सेट फ्रीज। तो आपको प्ले हेड जो होता है, जहाँ पर हमारा ये लाइन दिख रहा है इसको इसको प्ले हेड बोलते हैं। उस उसी जगह का video हमें शो होगा। और हम चाहते हैं कि इस video को अगर हम यहाँ से आगे का पार्ट डिलीट करना चाहते हैं तो उसको हम यहाँ से trim to left of play head करेंगे। तो ये मैंने क्लिक किया।
और आगे का जो पार्ट है वो यहाँ से कट हो गया है। अब इसको ओके करके देखते हैं और इसको प्ले करते हैं। तो ये देखिए इस तरीके से हमारा जो भी पार्ट डिलीट हुआ है हो चुका है वो। और हम चाहते हैं कि हमारा पीछे का जो पार्ट है अगर हम इसको डिलीट करना चाहते हैं तो इसको भी हम यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद में आपको सीज़र पे जाना है। सीज़र पे जाने के बाद में आपको trim to right of play head कर देना है। तो ये मैंने यहाँ से प्ले हेड किया तो यहाँ पर कट हो गया है। इस तरीके से आप राइट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके इसको कर सकते हैं। और अगर हम चाहते हैं कि हमारा कोई बीच में अगर अननेसेसरी पार्ट है या फिर हम video बनाने के टाइम में कोई भी मिस्टेक कर गए हैं तो उसको हम कैसे डिलीट करें, उसके लिए आपको करना क्या है, फिर से आपको सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद में सीजर में जाना है और यहाँ से आपको स्प्लिट एड इंसर्ट करना है। तो आपको ये क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में आप जो भी पार्ट आप चाहते हैं कहाँ से कहाँ तक, वो आप यहाँ से डिलीट कर सकते हैं। और जो भी पार्ट डिलीट हुआ है या फिर हमारा कुछ होने के बाद में अगर आप इसको वापस लाना चाहते हैं कि जो मुझे नहीं करना चाहिए था, इसके लिए आपको अंडू वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है। एक किया, क्लिक किया तो आपका फिर से वापस आ जाओगे आप इसमें। और इसके बाद में आपको सिलेक्ट करने के बाद आपको नीचे एक ग्राफिक्स का ऑप्शन दिखाई देगा, क्लिप्स ग्राफिक्स, इस पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर कई सारे ग्राफिक्स आपको दिखाई दे जाएंगे। तो इसमें से आपको मैं एक सेंटिनेंटल क्लिक क्लिक करके दिखा देता हूँ। तो ये करने के बाद में आपको मैं दिखा देता हूँ, ये मैंने एक ग्राफिक्स को सिलेक्ट किया। सिलेक्ट करने के बाद में मैं राइट करता हूँ और अभी मैं video को प्ले करता हूँ। तो इस तरीके से आपको यहाँ पर जो ग्राफिक्स है वो यहाँ पर दिखाई दे रहा है। इसके बाद आपको नीचे दिखाई दे रहा है स्पीड का ऑप्शन। जो भी आप अगर स्पीड को कम ज़्यादा करना चाहते हैं तो आपको स्पीड यहाँ से कम और ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आप इसको फास्ट फॉरवर्ड में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो इसका आप स्पीड यहाँ से बढ़ा या घटा सकते हैं। अगर आप इसको फास्ट फॉरवर्ड में करेंगे तो यह फास्ट हो जाएगा। और अगर आप इसमें स्लोमो करना चाहते हैं तो आप यहाँ से स्लो कर दीजिए इसकी स्पीड और वो स्लो हो जाएगा। अक्सर आपने देखा होगा कि कई वीडियोज आपको फास्ट फॉरवर्ड में मिलते हैं और कई वीडियोज आपको स्लोमो बनते हैं। तो दोस्तों यहीं से वो फास्ट फॉरवर्ड और स्लोमो में किए जाते हैं। तो इसको मैं नॉर्मल कर देता हूँ। ये मैंने नॉर्मल किया और ओके पे क्लिक कर देता हूँ। और इसके बाद में मैं प्ले कर देता हूँ ये video. ये प्ले हो गया, ये काफ़ी फास्ट फॉरवर्ड में अभी भी है और मैं इसको थोड़ा और कम कर देता हूँ अभी। ये देखिए मैंने कम किया। और इसके बाद में आपको नीचे एक ऑप्शन दिख रहा है रिवर्स। अगर आप इस video को रिवर्स करना चाहते हैं, रिवर्स मीन्स आपका video जो भी है सीधा प्ले होता है, अगर आप उसको चाहते हैं जस्ट उल्टा हो जाए उसका, तो आपको रिवर्स पे क्लिक कर देना है और ये पूरा video आपको बैक से प्ले हो जाएगा। तो अभी ये रिवर्स हो रहा है दोस्तों, आप देख सकते हैं इसे। ये कई वीडियोज़ में आपने देखा होगा कि जो भी video रिवर्स में चलते हैं वो यहीं से रिवर्स किए जाते हैं। तो video को लाइक करते रहिए दोस्तों और सब्सक्राइब करो हमारे चैनल को ऐसे ही video देखने के लिए। और बढ़ते हैं अभी नेक्स्ट स्टेप की तरफ। यह अभी रिवर्स हो रहा है दोस्तों।
ये देखिए रिवर्स कंप्लीट हो गया है। अगर अभी हम इसको प्ले करेंगे तो ये उल्टा सीधा पूरा उल्टा का उल्टा हो जाएगा। तो हम इसको किए हुए को इसको अंडू कर देते हैं और प्ले हो जाएगा ये सीधा। इसके बाद में आपको दिख रहा है ऑप्शन तीसरा देखते हैं। ऑप्शन इसमें दिया हुआ है रोटेट और मिररिंग का इसके नीचे, तो ये ऑप्शन को आप देख सकते हैं। अगर आपका वीडियो रोटेट करना चाहते हैं तो आप यहाँ से कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ से आपका वीडियो रोटेट हो जाएगा। ऐसे करके आप कर सकते हैं रोटेट और मिररिंग। तो मुझे अभी सीधा कर देना है, यहाँ से नहीं करना है। तो ओके पे क्लिक कर देते हैं और इसके नीचे आपको दिख जाएगा ऑप्शन कलर फिल्टर का। जो भी आप यहाँ से कलर फिल्टर करना चाहते हो तो आपको इसको यहाँ से कलर फिल्टर कर सकते हैं। तो ये कलर फिल्टर में जाएंगे और यहाँ से आप जो भी कलर चाहते हैं तो वो कलर को आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। जिस भी कलर में आप चाहते हैं तो उसको यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। और इसके बाद में आपको नीचे ऑप्शन दिख रहा है एडजस्टमेंट का, तो आपको यहाँ से कोई भी जो भी एडजस्टमेंट है ब्राइटनेस का वो एडजस्टमेंट कर सकते हैं, कॉन्ट्रास्ट एडजस्ट कर सकते हैं और सैचुरेशन को एडजस्ट कर सकते हैं। तो आप अपनी वीडियो में इस तरीके से कर सकते हैं। इसके बाद में आपको ऑप्शन दिख रहा है एडजस्टमेंट के बाद में वॉल्यूम एम्प्लॉय इन्वेलप का। तो इसमें आपको करना क्या है, अगर आप किसी भी वीडियो में अगर चाहते हैं कि हमारा किसी भी वीडियो के पार्ट में किसी बीच में हमारा कम या ज़्यादा वॉल्यूम हुआ है तो उसको आप यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं इस तरीके से, ये कर दीजिए। और इसके बाद में आपको नीचे ऑप्शन दिख रहा है वॉइस चेंजर का, तो अगर आप वॉइस चेंजर करना चाहते हो तो आपका यहाँ पर वॉइस चेंज हो जाएगा। जो भी आप, आप वॉइस को चेंज कर सकते हैं मेल में या फीमेल में या फिर कोई अदर, तो आप यहाँ से वॉइस को भी चेंज कर सकते हैं, ये आपको ऑप्शन दिया जाता है यहाँ पे। और इसको सेलेक्ट करते हैं। इसके बाद में आपको ऑप्शन मिल जाता है नीचे वेंटीज का। वेंटीज पे हम क्लिक करेंगे तो आपको कुछ ब्लैक ब्लैक सा यहाँ पर दिखाई दे जाएगा, तो इसको वेंटीज पे क्लिक करके आप ऐसे कर सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि यहाँ पे इसके बाद में आपको लेयर वाला ऑप्शन जो नीचे दिख रहा है इस पर आप में यहाँ से कोई फ़ोटो आप किसी जगह पे आप लेना चाहते हैं या फिर कुछ लेना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे जाना है। उसके बाद में आपको मीडिया का ऑप्शन मिल जाता है, तो आप यहाँ पे मीडिया में जाइए और मीडिया में जाने के बाद में आप यहाँ पर जो भी फ़ोटोज़ या फिर कुछ भी रखा हुआ वीडियो आपका बीच में है आप उसको रख सकते हैं दोस्तों। तो ऐसे करके आप यहाँ से वीडियो ले लीजिए और कुछ भी, जैसे मैं एक, एक फ़ोटो को ले लेता हूँ, तो ये मैंने फ़ोटो लिया और ये मैंने ले लिया यहाँ पे। तो इसके बाद में आपको इस फ़ोटो को यहाँ से जूम या फिर जूम आउट करके रख देना है। अगर आप चाहते हैं इस फ़ोटो को एनिमेशन में आए तो आप इस तरीके से एनिमेशन को कैसे करेंगे, तो इसमें आपको इन एनिमेशन पे क्लिक कर देना है। तो इन एनिमेशन पे क्लिक करने के बाद में आपको जिस भी एनिमेशन में चाहिए तो आपको यहाँ से पॉप कर सकते हैं। जैसे आपको देखिए अगर जब आप प्ले करेंगे तो आपका फ़ोटो ऐसे आएगा। और अगर आप चाहते हैं कि वीडियो में ये कुछ तो एनिमेशन होता रहे ओवरऑल, तो इसका ओवरऑल एनिमेशन पे क्लिक करना है और आप जो भी एनिमेशन यहाँ से करेंगे तो वो कर सकते हैं। जैसे फ़ोटो आने के बाद में जैसे मैं प्ले कर देता हूँ ये, ये मैंने प्ले किया video. प्ले करने के बाद में आपके सामने यहाँ पर ऐसे करके video चलेगी दोस्तों। ऐसे आप यहाँ से फ़ोटो को ले सकते हैं। और ये आपको मैं अंडू कर देता हूँ, यहाँ से फ़ोटो भी नहीं चाहिए मुझे, ये मैंने अंडू कर देता हूँ पूरा। इसके बाद में आपको अगर कोई भी इफेक्ट चाहिए, इफ़ेक्ट यहाँ पर, तो आप यहाँ से इफ़ेक्ट ले सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर ये मैंने इफ़ेक्ट लिया और इफ़ेक्ट अगर आप चाहते हैं यहाँ पर कुछ भी ब्लर करना तो आप यहाँ से ब्लर कर सकते हैं। अगर आपने देखा होगा कि कोई वीडियोज़ में आपको कई ब्लर मिलते हैं तो आपको यहाँ से ब्लर को ले सकते हैं दोस्तों। इस प्रकार से आपको ब्लर यहाँ से सिलेक्ट कर लेते हैं। इसको मैं अभी डिलीट कर देता हूँ, इसकी ज़रूरत नहीं है अभी। और इसके बाद में आपको नीचे दिख रहा है स्टिकर, तो जो भी आप स्टिकर चाहिए हो तो आप यहाँ से स्टिकर को ले सकते हैं। जो भी स्टिकर आप अपने वीडियोज़ में यूज़ करना चाहते हैं तो जो भी आप यूज़ करना चाहते हैं वो यहाँ से ले सकते हैं। ऐसे करके आप अपना video में स्टिकर लेना है। और इसके नीचे आपको दिख रहा है टेक्स्ट, तो आपको टेक्स्ट यहाँ पर जो भी टेक्स्ट कर सकते हैं। तो मैं दोस्तों यहाँ पर टेक्स्ट करके दिखा देता हूँ। ये मैंने टेक्स्ट किया, ये मैंने टेक्स्ट करने के बाद में ओके पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पर जूम करना है और जूम करने के बाद में अगर आपको चाहते हैं आप इसमें भी कुछ डिज़ाइन या फिर कुछ दूसरे फॉन्ट आए तो आपको यहाँ पर डबल ए पर क्लिक कर देना है। डबल ए पर जब ऐसे हम क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर जो भी आप फॉन्ट सेलेक्ट कर लेंगे वहाँ पर हो हो जाएगा। ये मैंने फॉन्ट को सिलेक्ट कर लिया। इसके बाद में आपको दिख रहा है यहाँ पर आप कलर में चेंज कर सकते हो, तो आपको वाइट वाला कलर दिखाई देगा तो उस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में आपको जो भी कलर चाहिए तो आप उस कलर को सिलेक्ट कर लीजिए। ये मैंने सेलेक्ट किया। और इसमें भी अगर आप चाहते हैं कि एनिमेशन में आए तो आपको यहाँ से कुछ भी एनिमेशन को आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो ये मैंने एनिमेशन को सिलेक्ट किया और यहाँ से आपको चाहते हैं कि आप जो भी एनिमेशन करेंगे तो उस तरीके से आपका एनिमेशन में आएगा। तो ये मैंने एनिमेशन को दिया। इस तरीके से आपको यहाँ से कुछ भी टेक्स्ट में ले लेना है। और इसके नीचे आपको दिख रहा है हैंड राइटिंग। अगर आप अपने video में कहीं से भी कुछ लिखना चाहते हैं तो आप इस तरीके से लिख सकते हैं दोस्तों। ऐसे आपको लिख देना है। और यहाँ से मैं अभी बैक हो जाता हूँ, मुझे अभी नहीं चाहिए ये, तो मैं इसको डिलीट कर देता हूँ। ये मैंने सेलेक्ट किया और डिलीट कर दिया। और इसके बाद में ये सारे ऑप्शन यहाँ पर हो गए हैं। और दूसरा ऑप्शन आपको दिख रहा है यहाँ पर कि अगर आप कुछ भी दूसरा एनिमेशन चाहते हैं कि अगर इसमें आप फॉन्ट में चाहते हैं, अगर आप, आपको स्क्वायर वगैरह बनाना है तो भी आप यहाँ से बना सकते हैं। इस तरीके से आपने देखा होगा video में कैसे आपको बने मिलते हैं, तो ऐसे यहाँ से बना सकते हैं दोस्तों। तो अभी मुझे ये नहीं चाहिए तो ये भी मैं डिलीट कर देता हूँ। इसके नीचे आपको दिख रहा है रिकॉर्डिंग वाला ऑप्शन कि अगर आप अपना वॉइस video में रिकॉर्डिंग करना चाहते हैं तो आप यहाँ से डायरेक्ट यहाँ पर रिकॉर्डिंग वाला ऑप्शन को यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे अगर आप स्टार्ट पे क्लिक करेंगे तो आपका video में वॉइस ओवर आप यहाँ से कर सकते हो। आपको video में स्टार्ट पे अभी क्लिक नहीं करना है मुझे, मुझे नहीं करना है यहाँ से वॉइस ओवर अभी। और इसके बाद में आपको दिख रहा है एक ऑडियो वाला ऑप्शन, तो यहाँ से आप अपना video में ऑडियो ले सकते हैं। ये मैंने ऑडियो पे क्लिक किया। ऑडियो पे क्लिक करने के बाद में आपके mobile में जो भी एम पी थ्री म्यूज़िक होंगे वो यहाँ पर सिलेक्ट करके आप ले सकते हैं। तो अभी मैं सॉन्ग पे क्लिक कर देता हूँ और सॉन्ग पे क्लिक करने के बाद में यहाँ पर बहुत सारे जो भी आपको म्यूज़िक चाहिए तो आपके mobile में जो भी इंस्टॉल डाउनलोड किए हुए म्यूज़िक हैं वो यहाँ पर हो जाएंगे। जैसे मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ और ये अभी बज रहा है तो इसके बाद में मुझे यहाँ से मैं कट कर देता हूँ। मुझे अभी जैसे ही मैंने प्लस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर video आ जाएगा। ये देखिए यहाँ पर आ गया है। और इसके इजियो को हम अगर आवाज़ को कम ज़्यादा करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको साउंड वाले ऑप्शन पे जाना है। साउंड वाले ऑप्शन पे जाने के बाद में आपकी आवाज़ आपको जो भी कम या ज़्यादा करना चाहते हैं तो यहाँ से आप कम और ज़्यादा को कर सकते हैं। और अगर आप अपनी आवाज़ को यहाँ पर एक लेफ़्ट में सिर्फ सुनना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर ऑटो वॉल्यूम पे क्लिक कर देना है। तो लेफ़्ट वाले में करेंगे तो आपकी आवाज़ सिर्फ लेफ़्ट को सुनाई देगी। और अगर आपकी आवाज़ को आप चाहते हैं कि सिर्फ राइट में सुनाई दे तो आपकी को यहाँ पर राइट में कर देना है। तो अभी लेफ़्ट और राइट में कर देता हूँ मैं दोनों को। इस तरीके से आप ऑटो वॉल्यूम को यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। ये मैंने ओके पे क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद में आपको यहाँ से video को अगर आपने कई सारे लेयर यहाँ पर हो जाते हैं तो आपको लेयर को कैसे देखना है तो यहाँ पर ये क्लिक कर देना है और आपकी लेयर को जितने भी लेयर हुए हैं वो आप यहाँ से देख सकते हैं। इस तरीके से आप अपने video को बहुत ही आसान तरीके से edit कर सकते हैं अपने mobile से। इसके बाद में मैं सारा जितना भी काम किया हुआ है उसको मैं अंडू कर देता हूँ। यहाँ से आप अंडू कर देंगे तो आपको जैसे कि पूरा भी प्रोसेस आपने जितना भी किया हुआ है वहाँ से पूरा का पूरा प्रोसेस आपका जो भी आपने video edit में किया हुआ है वो सारा अंडू हो जाएगा। इस तरीके से आप अंडू यहाँ से कर सकते हैं। तो ये देखिए मैं पूरा अंडू कर देता हूँ जितना भी मैंने प्रोसेस यहाँ पर किया हुआ है। इस तरीके से आप अपना video को पूरा अंडू कर सकते हैं। ये देखिए मैं पूरा अंडू कर दे रहा हूँ। ये देखिए यहाँ से पूरा अंडू हो चुका है। इसके बाद में आपको मीडिया पे क्लिक कर देना है और मीडिया पे क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ से कोई भी फ़ोटो को लेना है। चाहे जैसे मैं फ़ोटो ये वाला मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ, ये फ़ोटो अभी यहाँ पे सिलेक्ट हो जाएगी। ये देखिए यहाँ पर सारी फ़ोटो शो हो गई हैं। इसके बाद में आपको यहाँ से कोई भी फ़ोटो को सिलेक्ट कर लेना है। तो मैं फ़ोटो को सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो ये देखिए मैंने दो फ़ोटो को सिलेक्ट किया। फ़ोटो पर सिलेक्ट करने के बाद में अगर आप इसको चाहते हैं फ़ोटो को बढ़ाना तो यहाँ से आप फ़ोटो को बढ़ा सकते हैं, काफ़ी ड्यूरेशन टाइम को यहाँ से बढ़ा सकते हैं। और ये आपको प्ले करना है। ये मैंने प्ले कर दिया, जैसे मैं ये प्ले कर देता हूँ, ये मैंने प्ले किया। प्ले करने के बाद में अगर आप इसको चाहते हैं कि ये जूम और जूम आउट में हो तो अगर तो ऐसे करके आपको इसको पैन एंड जूम में जाके इसको जूम कर सकते हैं। ये मैंने जूम किया तो जैसे ये प्ले होगी तो यहाँ से जूम हो जाएगी। तो ये जूम में प्ले हो रही है। इसके बाद आपको यहाँ से डाउन डाउन होती दिखाई देगी, छोटे छोटे कम हो जाएगी। अगर आप इसको चाहते हैं कि यहाँ से कट करना तो जैसे देखिए यहाँ से कम ज़्यादा हो रही है, तो इसको आप कैसे करेंगे, इसमें जाके आपको पूरा बराबर में कर देना है। ये हो गया है। इसके बाद में आपको नीचे ऑप्शन दिख रहा है यहाँ पर एक शॉप वाला ऑप्शन, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। अगर आप इस शॉप वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे ऑनलाइन स्टोर इसका जिस जो इसका है Kinemaster के स्टोर में आप आ जाएंगे। तो यहाँ से आपको ओवरलेस और इफेक्ट्स और video के जो भी टेक्स्ट होते हैं तो यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। यहाँ से आप वो ले सकते हैं, अपने वीडियोस में यूज कर सकते हैं विदाउट कॉपीराइट के। तो यहाँ पे शॉप पे जाना है और इसके बाद में यहाँ से जो भी यहाँ से स्टोर में है वो आपके यहाँ से यूज कर सकते हैं विदाउट कॉपीराइट के।
मैं आशा करता हूँ दोस्तों आपको ये video अच्छा लगा होगा। video अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ में, शेयर शेयर करें अपने दोस्तों के साथ में। और अगर हम हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं तो कृपया सब्सक्राइब करें और बगल वाले बेल आइकन को भी दबाएं, जिससे आपको नॉलेजेबल video यहाँ पर रेगुलर देखने को मिलती रहे। और अगर आप कुछ भी दूसरे भी वीडियो देख सकते हैं तो देखें इन दोनों video को, जिससे आपको और नॉलेजेबल video यहाँ पर देखने को मिलती रहती हैं।